हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में LIC IPO का 10 POINT ANALYSIS करने जा रहे हैं। तो यही 10 पॉइंट के बेसिस पे हम LIC IPO का कंप्लीट डिटेल्स देखेंगे, ए टू जेड डिटेल्स के ऊपर हम बात करेंगे और कुछ ऐसा डिटेल्स भी आपको बताएंगे जो कि आपको कहीं और नहीं मिलेगा। और यही 10 POINT ANALYSIS के बेसिस पे आप एकदम क्लियर कट डिसीजन ले पाएंगे कि LIC IPO में आपको अप्लाई करना है या फिर इसको अवॉइड करना है। तो चलिए LIC IPO का 10 POINT ANALYSIS करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे सबसे पहले पॉइंट के ऊपर बात करें तो जो डिस्काउंट मिला है LIC IPO में, वो LIC IPO को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। और LIC IPO ने जो अपना वैल्यूएशंस कम किया है वो भी LIC IPO को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। तो वैल्यूएशंस के ऊपर हम आगे बात करेंगे, फिर आपको समझ में आएगा कि LIC IPO का वैल्यूएशंस कितना कम है। लेकिन अभी आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे जो पॉलिसी होल्डर, रिटेल और एम्प्लॉय को जो डिस्काउंट मिला है वो LIC IPO को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना दिया है। और अगर यही LIC IPO आपको 2021 में आता, जिस टाइम पे बहुत सारे IPO अनाप शनाप वैल्यूएशंस पे आ रहे थे, तो उस टाइम पे जो वैल्यूएशंस रहा था वो एटलीस्ट अभी जो वैल्यूएशंस है उससे 3 गुना ज़्यादा रहा। और ये जो IPO है ये आपको फोर्थ ऑफ मई को ओपन होगा और नाइन्थ ऑफ मई को क्लोज हो जाएगा, यानी आपको 4 वर्किंग डेज मिलता है इस IPO में अप्लाई करने के लिए, यानी आपको अच्छा खासा टाइम भी मिल रहा है इस IPO में अप्लाई करने के लिए। और LIC का जो IPO आ रहा है वो इंडिया का सबसे बिगेस्ट और सबसे लार्जेस्ट IPO होने वाला है। अभी तक जो IPO आया था इससे पहले पेटीएम था, वो सबसे लार्जेस्ट IPO था, लेकिन अब पेटीएम से भी ज़्यादा बड़ा IPO आने जा रहा है LIC IPO का। और ये IPO आपको लगभग 21,000 करोड़ का IPO आने वाला है। वहीं अगर हम इसके दूसरे पॉइंट के ऊपर बात करें जो कि आपका इसका पॉजिटिव्स, सबसे पहले हम इसके AUM के ऊपर बात करना चाहेंगे। जो एफ वाई ट्वेंटी में इसका AUM था वो था आपका 16.8 ट्रिलियन, जो कि एफ वाई ट्वेंटी वन में इंक्रीज होकर हो गया 36.7 ट्रिलियन। तो इतना ज़बरदस्त इंक्रीजमेंट तो इसके कोई भी पीयर्स कंपनी में देखने को नहीं मिला है। वहीं LIC का अगर हम मार्केट शेयर की बात करें, मार्केट शेयर किस फील्ड में, in terms of renewal premium for the finance year 2021, यानी 2021 में कितना प्रीमियम रिन्यू हुआ है उस लिहाज से देखें तो इसका मार्केट शेयर आपका 62.5% इन एफ वाई ट्वेंटी वन, जबकि जो सेकेंड नंबर पे है उसका मार्केट शेयर आपका 8.5%, यानी इसका जो कंपटीटर है उसका मार्केट शेयर अभी आपका डबल डिजिट में भी नहीं पहुंचा, जबकि इसका मार्केट शेयर आपका 60% से ऊपर है, 62.5% है।
वहीं अगर हम नंबर ऑफ पॉलिसीज और scheme issue in F Y twenty one यानी 2021 में कितना नंबर ऑफ पॉलिसी इश्यू हुआ और स्कीम इश्यू हुआ उस लिहाज से देखें इसका मार्केट शेयर और भी ज़्यादा 74.6% दिखेगा, जबकि इसका पीयर्स का जो मार्केट शेयर है वो आपको डबल डिजिट में भी नहीं पहुंचा। यानी किस तरह का डोमिनेंस ये इंश्योरेंस सेक्टर में बनाए हुए इंडिया में वो आप देख सकते हैं, एकदम कंप्लीट डोमिनेंस है इस फील्ड में। और ये जो डोमिनेंस है वो अभी खत्म होने वाला नहीं है, एटलीस्ट आपको अगले 10 साल तक इसका इसी तरह का डोमिनेंस देखने को मिलेगा। अगले 10 साल तक इसका मार्केट शेयर आपको 50% से ऊपर ही देखने को मिलेगा। एनी how, इतना आप श्योर मान के चल लीजिए। यहाँ पे हम कुछ और पॉजिटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। पॉजिटिव्स तो यहाँ पे आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। एलआईसी का जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो इसके पीयर्स से बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। वहीं अगर हम एलआईसी की बात करें ये कितना फंड मैनेज करती है, तो एलआईसी आपका उनचालीस लाख करोड़ का फंड मैनेज करती है। और ये फंड कितना है, आप इंडिया के टोटल म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री को कंबाइन कर दें, वो जितना फंड मैनेज करती है उससे ज़्यादा अकेले एलआईसी फंड मैनेज करती है। यानी total combined mutual fund industry of India LIC IPO से छोटा हो जाता है अगर हम फंड मैनेज करने के मामले में बात करें तो। और वहीं एलआईसी के पास ज़्यादा गवर्नमेंट बॉन्ड है देन आरबीआई, यानी आरबीआई के पास जितना गवर्नमेंट बॉन्ड है उससे ज़्यादा एलआईसी के पास है। अगर गवर्नमेंट बॉन्ड की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपका आरबीआई के पास होना चाहिए, लेकिन आरबीआई से भी ज़्यादा गवर्नमेंट बॉन्ड कौन रखे हुए, एलआईसी। ये सारा सरप्राइजिंग और इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है जो कि आपको और कहीं नहीं मिलेगा। यहाँ पे अगर हम इसके ग्लोबल ब्रांड की बात करें तो ग्लोबल लेवल पे जो इसका इंश्योरेंस ब्रांड है वो कितना स्ट्रांग है, तो ग्लोबल लेवल पे ये थर्ड लार्जेस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड बनता है इन इंश्योरेंस फील्ड में। और इसके पास टोटल नंबर ऑफ पॉलिसी है वो लगभग आपका 280 मिलियन नंबर ऑफ पॉलिसीज है। और इसके पास नंबर ऑफ एजेंट्स जो कि है वो 1.33 मिलियन नंबर ऑफ एजेंट है। तो इसके पास लार्ज वर्क फोर्स है। और अगर हम नंबर ऑफ पॉलिसीज की बात करें तो इसको अगर आप कंट्री वाइज पॉपुलेशन के वाइज से देखें तो ये फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री जो है पॉपुलेशन वाइज उससे ज़्यादा इसके नंबर ऑफ पॉलिसीज है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना पॉलिसी इसके पास है। अगर सिर्फ पॉलिसी रेवेन्यू होता है तो इसके पास अच्छा खासा रेवेन्यू आता हुआ दिखेगा। वहीं अब हम इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करना चाहेंगे। अगर आप इसके निगेटिव्स के ऊपर बात करें तो इसमें जो सबसे बड़ा निगेटिव है वो है कि इसका जो पॉलिसी ग्रोथ हो रहा वो थोड़ा सा कम हो रहा है, जबकि इसका कंपटीटर का पॉलिसी ग्रोथ थोड़ा सा ज़्यादा होता हुआ दिख रहा है। इसलिए भी दिख रहा है क्योंकि वो अभी काफ़ी छोटे लेवल पे, उसका जो भी ग्रोथ है वो अभी डबल डिजिट में भी नहीं पहुंचा, जबकि एलआईसी कितना ज़बरदस्त मार्केट शेयर मेंटेन किए हुए। इसके बाद उस तरह का ग्रोथ मेंटेन करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन वही एक निगेटिव है, इसका जो पॉलिसी ग्रोथ है वो थोड़ा सा पुअर देखने को मिल रहा है। दूसरा जो निगेटिव है, इसके पास लार्ज नंबर ऑफ एम्प्लॉय है, मोर देन 1 लाख एम्प्लॉय है एलआईसी के पास। एजेंट की तो बात अलग है, लेकिन इसके पास एम्प्लॉय भी 1 लाख से ज़्यादा है। तो सच लार्ज ह्यूज वर्कफोर्स को मेंटेन करना आगे इसका चैलेंजिंग हो सकता है, ये इसके फाइनेंशियल्स पे आगे इंपैक्ट करता हुआ दिख सकता है, लेकिन अभी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आगे हो सकता है। ये दो निगेटिव है जिसके ऊपर आप ज़्यादा ध्यान भी नहीं देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उतना कोई सीरियस कंसर्न वाला निगेटिव्स नहीं है एलआईसी को लेके।
तो यहाँ पे अब नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बात करते हैं L I C as a asset manager, और ये आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। L I C as a asset manager, L I C as a asset manager भी काम करता है। कैसे काम करता है ये यहाँ पे देखिए। एल आई सी इंडिया का लार्जेस्ट एसेट मैनेजर है जिसके पास स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टमेंट बेस है। किसी एक कंपनी के पास इतना स्ट्रॉन्ग इन्वेस्टमेंट बेस नहीं है। कंपनी अगर आप पूरे इंडस्ट्री की बात कर ले, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था इसका जो ए यू एम है, अगर हम इसके पीयर्स से कंपेयर करें, इसके जो टोटल पीयर्स है जो इंश्योरेंस सेक्टर में जितने भी कंपनी है उन सबको ऐड कर दें, फिर भी इसका जो ए यू एम है वो आपको 3.2 टाइम्स उन सबसे ज़्यादा हो रहा है। मतलब एल आई सी जो कंपेयर कर रहा है वो अपने किसी एक कंपनी से कंपेयर नहीं कर रहा, इसको छोड़ के इस इंडस्ट्री में जितने कंपनी है सबसे अगर हम इसका कंपटीशन करते हैं फिर भी इसका ए यू एम लगभग आपका साढ़े तीन गुना ज़्यादा हो रहा है, यानी लगभग आप बोल सकते हैं कि 320% ज़्यादा हो रहा है। अगर हम इसके ए यू एम की बात करें, जो कि अभी हम जस्ट पहले डिस्कस कर रहे थे, इसका A U M total combined mutual fund industry of India से ज़्यादा है। यानी इंडिया में जितने भी म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री है वो जितना ए यू एम एक साथ कंबाइन करके मेंटेन करती है उससे ज़्यादा एल आई सी मेंटेन करती है, वो भी कितना 1.1 टाइम्स ज़्यादा। यानी आप एल आई सी के डोमिनेंस का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, L I C as a asset manager भी कितना स्ट्रॉन्ग प्लेयर है इस फील्ड में। वहीं एक और चीज़ के ऊपर बात करना चाहूँगा कि एल आई सी का जो इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पे एन एस ई का आप टोटल लिस्टेड कंपनी उठा लीजिए, कितना लिस्टेड कंपनी है वही काउंट करना बहुत डिफिकल्ट है। बहुत सारे लिस्टेड कंपनी है, मोर देन 5000 टू 10,000 आपके लिस्टेड कंपनी है। उन सब की अगर आप मार्केट कैपिटल या वैल्यूएशंस की बात कर लें तो एल आई सी के पास 4% वैल्यूएशन करीब आपको स्टेक मिल जाएगा। तो इसका कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट है इससे भी आप आइडिया लगा सकते हैं। और इसका जो भी पीयर्स है, चाहे वो एच डी एफ सी हो, एल आई सी हो या फिर आई सी आई सी हो, इंश्योरेंस फील्ड की मैं बात कर रहा हूँ, तो उसका जितना मार्केट कैप है उससे कहीं ज़्यादा एल आई सी का डिविडेंड आ जाता है जितना इन्वेस्टमेंट कर रखा उससे। तो इसका जो डाइवर्सिफाइड बिजनेस है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। ये नहीं आप L I C as a index भी इसको बोल सकते हैं, एज ए इंडेक्स भी अगर आप लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। इसके पास काफ़ी डाइवर्सिफाइड बिजनेस प्लान है, अलग अलग सोर्स ऑफ इनकम है। तो यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग सा फैक्ट आपको बताना चाहूँगा कि एल आई सी का जो स्टेक है वो आपका रिलायंस इंडस्ट्री में भी है, टी सी एस में भी है, जो भी दिग्गज कंपनी है सब में है। रिलायंस में जो स्टेक है अगर हम उसके करंट वैल्यूएशंस की बात करें तो लगभग आपका 1,10,000 करोड़ का वैल्यूएशंस का स्टेक है रिलायंस में। टी सी एस में लगभग आपका 50,000 से 60,000 करोड़ का वैल्यूएशंस। उसी तरीके से जो भी दिग्गज कंपनी है इंडिया के सारे में इसका अच्छा अच्छा वैल्यूएशंस रखा गया है। यानी अगर एल आई सी ग्रो नहीं करता, रिलायंस इंडस्ट्री टी सी एस भी ग्रो करता, फिर भी इसका जो वैल्यूएशंस है वो आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। इसका जो रेवेन्यू है वो थोड़ा बहुत आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि उसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो भी एज इसका ही एसेट्स काउंट किया जाएगा। वहीं अब हम इसके नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बात करना चाहेंगे, IPO details के ऊपर। इसके बारे में शायद आप लोगों को आइडिया हो ही गया होगा, क्योंकि आईपीओ बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और हर कोई इसके बारे में बात कर रहा है। तो ये आईपीओ आपको फोर्थ मई को ओपन होगा और नाइन्थ मई को क्लोज होगा, यानी 4 वर्किंग डेज चाहिए होगा इसमें अप्लाई करने के लिए आपको मिलेगा। प्राइस बैंड की बात करें 902 से लेके Nine forty nine rupees पर शेयर इसका प्राइस बैंड है। लेकिन अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करते हैं या फिर पॉलिसी होल्डर कोटा या फिर एम्प्लॉय कोटा, तो यहाँ पे आपको जो प्राइस बैंड देना पड़ेगा वो काफ़ी लोअर देना पड़ेगा, वो मैं आपको आगे डिटेल से बताऊंगा। यहाँ पे कुछ भी फ्रेश इशू नहीं है क्योंकि गवर्नमेंट अपना स्टेक बेच रही है, इक्कीस हज़ार करोड़ का गवर्नमेंट अपना स्टेक बेच रही है, ऑफर फॉर सेल भी उतना ही रखा गया और आईपीओ का साइज भी इतना है। लॉट साइज की बात करें, लॉट साइज है इसका आपका फिफ्टीन शेयर्स और फेस वैल्यू रुपीज़ टेन रखा गया। रिटेल के लिए अच्छा खासा एलोकेशन दिया गया थर्टी फाइव परसेंट का। वहीं अगर हम कुछ और डिटेल्स के ऊपर बात करते हैं तो अगर आप यहाँ पे पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिलेगा सिक्सटी रुपीज़ का। और ये जो आईपीओ आप अप्लाई करेंगे वो किस प्राइस पे अप्लाई करेंगे, नाइन फोर्टी नाइन रुपीज़ पे अप्लाई नहीं करेंगे, पॉलिसी होल्डर ए आईपीओ अप्लाई करेंगे एट एटी नाइन के प्राइस पे, यानी सिक्सटी रुपीज़ का यहाँ पे आपको ऑलरेडी डिस्काउंट मिल रहा है। और टोटल कितना डिस्काउंट मिल रहा है आप यहाँ पे सिक्सटी इंटू लॉट साइज यानी फिफ्टीन कर सकते हैं, यानी आपको लगभग नाइन हंड्रेड रुपीज़ का ऑलरेडी डिस्काउंट यानी नाइन हंड्रेड रुपीज़ का ऑलरेडी आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। वहीं अगर हम रिटेल या फिर एम्प्लॉय की बात करें तो आपको भी यहाँ पे पैंतालीस रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है, अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है। और ये आप जो आप आईपीओ अप्लाई करेंगे अपर प्राइस बैंड पे वो होगा नाइन हंड्रेड फोर। आप भी नाइन फोर्टी नाइन पे अप्लाई नहीं करोगे, नाइन हंड्रेड फोर प्राइस पे आईपीओ अप्लाई करोगे। और इसका लिस्टिंग बहुत एनएसई और बीएसई पे होने जा रहा है। और अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें तो पॉलिसी होल्डर को लगभग सात परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है और रिटेल को लगभग आपका चार से पाँच परसेंट का यहाँ पे आपको डिस्काउंट मिल रहा है रिटेल और एम्प्लॉय को। तो ये जो डिस्काउंट दिया गया है ये इस आईपीओ को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रहा है, जो कि मैंने आपको पहले ही डिस्कस किया था। और यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग सा फैक्ट मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। ये चीज़ आपको समझना है, अगर आप रिटेल कैटेगरी से इस आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो मिनिमम आपको पंद्रह क्वांटिटी अप्लाई करना पड़ेगा और आपका जो प्राइस होगा वो आपका नाइन हंड्रेड फोर के प्राइस पे अप्लाई होगा, नाइन फोर्टी नाइन के प्राइस पे अप्लाई नहीं होगा। तो यहाँ पे मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट आपका होगा तेरह हज़ार पाँच सौ साठ रुपया और मैक्सिमम आप रिटेल कोटा से दो लाख से नीचे का अमाउंट अप्लाई कर सकते हैं। और क्वांटिटी की बात करें तो दो सौ दस क्वांटिटी अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा one lakh eighty nine thousand eight forty rupees. और आप चाहो यहाँ पे देख सकते हो कितना लॉट आपको अप्लाई करना, उसके अगेंस्ट कितना आपको पेमेंट करना पड़ेगा, वो सारा कुछ आप देख सकते हो। अगर आप एनआईए कैटेगरी से अप्लाई करते हो, जिसको हम लोग एचएनआई भी बोलते हैं, तो मिनिमम आपको दो सौ पच्चीस क्वांटिटी अप्लाई करना पड़ेगा और मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट इतना होगा और मैक्सिमम आप इतना कर सकते हैं, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट इतना होगा। वहीं अगर आप पॉलिसी होल्डर कैटेगरी से अप्लाई करते हैं, जो कि काफ़ी पॉपुलर है, जिसको यहाँ पे सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है, रिटेल का जो अपर प्राइस बैंड होगा वो नौ सौ चार होगा, जबकि पॉलिसी होल्डर का जो अपर प्राइस बैंड होगा वो होगा आपका एट एटी नाइन रुपीज़। तो अगर आप पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई करते हैं, मिनिमम अमाउंट जो पे करना होगा वो होगा thirteen thousand three thirty five और आप भी मैक्सिमम दो सौ दस क्वांटिटी के लिए जा सकते हैं और मैक्सिमम अमाउंट जो आप अप्लाई कर सकते हैं पॉलिसी होल्डर कोटा से वो होगा one lakh eighty six thousand six ninety rupees. ये इंटरेस्टिंग सा फैक्ट आपको और कहीं नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं आप कितना क्वांटिटी या फिर कितना लॉट अप्लाई कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग कितना रुपये आपको पे करना पड़ेगा, वो क्लियर कट आप एकदम चार्ट में देख सकते हैं। यहाँ पे अब हम इसके कुछ और डिटेल्स के ऊपर बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर बात करना चाहेंगे।
एक और इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है जो कि बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि हम सिंगल पेन से LIC IPO में दो एप्लीकेशंस कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आप बिल्कुल कर सकते हैं, कैसे वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले केस वन, अगर आप पॉलिसी होल्डर हैं एलआईसी के, मैक्सिमम लोग हैं ही, बहुत ज़्यादा पॉलिसी होल्डर है, तो सबसे पहले आपको पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई करना है। जब आप नेट बैंकिंग से अप्लाई करते हैं एसबा से या यूपीआई से, तो आपको एक कोटा सेलेक्ट करना होता है। सबसे पहले आप पॉलिसी होल्डर कोटा सेलेक्ट करके अप्लाई कर दीजिए। वापस से आप वहीं पे आइए कोटा पे, दोबारा आपको क्या करना है, रिटेल कोटा सेलेक्ट करना। पहला पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई कर दिया, दूसरी बार आप रिटेल कोटा से अप्लाई कर दीजिए, सारा डिटेल्स आपका सेम रहेगा। सिंगल पेन से इस तरीके से आप दो एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। केस टू, सबसे पहले आप पॉलिसी होल्डर कोटा से अप्लाई कर दीजिए। दूसरा आप एनआईए कोटा से अप्लाई कर दीजिए। एनआईए कोटा से अप्लाई करने के लिए आपको दो लाख से ज़्यादा का अमाउंट चाहिए होगा, तो दूसरा केस आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ भी आपको बहुत कम जगह बताया गया, इसलिए मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया कि जो लोग LIC IPO में दो एप्लीकेशन अप्लाई करना चाहते हैं वो पॉलिसी होल्डर और रिटेल कोटा से अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप एलआईसी के पॉलिसी होल्डर हैं तो। वहीं अगर हम इसके फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करें तो देख सकते हैं टोटल इनकम भी कंटिन्यूसली आपका इसका ग्रो करता हुआ दिख रहा है। ये जो डेटा आपका F Y nineteen, twenty, twenty one और फर्स्ट हाफ ऑफ ट्वेंटी टू का है। अगर हम फर्स्ट हाफ ऑफ ट्वेंटी टू का भी देखें तो काफ़ी तेज़ी से टोटल इनकम इसका ग्रो हुआ है। टोटल एसेट भी देख सकते हैं कंटिन्यूसली ग्रो ही करता जा रहा है और एफ वाई ट्वेंटी टू में तो और शानदार प्रदर्शन किया। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी कंटिन्यूसली इंक्रीज किया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कोविड नाइन्टीन का इसके ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, प्रॉफिट भी इसका इंक्रीज किया, टोटल एसेट, टोटल इनकम सब कुछ इसका ग्रो करता ही दिख रहा है। और एफ वाई ट्वेंटी टू की बात करें तो आपका अभी पंद्रह सौ करोड़ से ज़्यादा का इसका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो गया और यही रेट से बढ़ा तो इसका तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बन जाएगा, जो कि F Y nineteen twenty twenty one से काफ़ी बेहतर होगा। तो इस लिहाज से इसका फाइनेंशियल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, यानी ये कंपनी आपका स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स वाला कंपनी है, यानी फाइनेंशियल्स में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये काफ़ी अट्रैक्टिव है। अब हम इसके वैल्यूएशंस के ऊपर आते हैं, जो कि मैंने आपको पहले बताया था कि वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव रखा गया। अब यहाँ पे इंश्योरेंस फील्ड में जो वैल्यूएशंस हम कैलकुलेट करते हैं एक पैरामीटर के बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं, जो कि आपका एम्बेडेड वैल्यू। अगर हम इसके मार्केट कैप से एम्बेडेड वैल्यू को कंपेयर करें तो ये आपका आ रहा है 1.1 टाइम्स के करीब। ये बहुत कम है। कितना कम है आप इसके पीयर से कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप H D F C life insurance, S B I और आई सी आई सी आई तीनों को एक साथ कंबाइन करके इन तीनों का एम्बेडेड वैल्यू निकालो तो लगभग होगा आपका 3.4 टाइम्स के करीब। यानी इस इंडस्ट्री में जो एवरेज एम्बेडेड वैल्यू रखा गया सबका, वो रखा गया 3.4 टाइम्स के करीब, जबकि LIC IPO इस सबसे कहीं बेहतर है। इन सबसे मार्केट कैप में 10 गुना आ गया है, हर एक फील्ड में 10 गुना आ गया है, फिर भी जो इसका वैल्यूएशंस रखा गया इससे 3 गुना कम रखा गया है। तो आप देख सकते हैं वैल्यूएशंस कितना कम रखा गया। अगर LIC IPO का वैल्यूएशंस सेम एम्बेडेड वैल्यू पे भी रखा जाता फिर भी हम इसको बोलते फेयर वैल्यूड, ज़्यादा हम एक्सपेंसिव नहीं बोल सकते क्योंकि इस इंडस्ट्री का जो एम्बेडेड वैल्यू आपका 3.4 टाइम्स से करीब हो रहा है। यानी अगर LIC IPO अपना वैल्यूएशंस 15 लाख करोड़ रखता तो भी ज़्यादा वो ओवर वैल्यूड नहीं होता। लेकिन वो एक सही काम किया गवर्नमेंट ने कि वैल्यूएशंस कम किया है ताकि यहाँ पे ग्रोथ का भी अच्छा खासा स्कोप दिख रहा है। यानी LIC IPO आपको पहले 12 मंथ में लगभग 30 से 40% का रिटर्न भी दे दे तो आपको सरप्राइज नहीं होना, क्योंकि उसका वैल्यूएशंस बहुत कम रखा गया है। और यहाँ पे वैल्यूएशंस कम रखा गया इसलिए लिस्टिंग गेंस के भी चांसेस अच्छे खासे दिख रहे हैं। तो कितना लिस्टिंग गेंस मिलेगा उसके ऊपर हम आगे बात करेंगे, लेकिन वैल्यूएशंस आप देख सकते हैं इसके पीयर्स के कंपेरिजन में वैल्यूएशंस इसका 1/3 यानी 3 गुना वैल्यूएशंस कम रखा गया है, इतना आप मान के चल सकते हैं। और यही चीज़ इस आईपीओ को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है इन्वेस्टर्स के लिए, और ना सिर्फ इंडिया के बल्कि ग्लोबल कई इन्वेस्टर्स भी इस आईपीओ को लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और इस आईपीओ में अप्लाई करने को तैयार है। एक और चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा जिसके ऊपर शायद आपको आइडिया ना हो और बहुत कम लोग इसके ऊपर बात करना चाहते हैं कि LIC IPO का ग्लोबल प्रेजेंस भी है। आप लोगों को लग रहा होगा कि LIC IPO सिर्फ इंडिया में ही बिजनेस करता, जबकि इसका ग्लोबल प्रेजेंस भी है। इसका ग्लोबल प्रेजेंस कहाँ कहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपका बहरीन में है, नेपाल में है, श्रीलंका में है, केनिया में है, सऊदी अरबिया में है, बांग्लादेश में है, जबकि सिंगापुर की बात करें इसका एक सब्सिडियरी कंपनी भी है जिसका नाम है LIC Singapore private limited. तो इसका एशिया के लगभग 7 टू 8 कंट्रीज में ग्लोबल प्रेजेंस अपना बनाए हुए हैं। एक और चीज़ जो आपको कहीं और नहीं मिलेगा, LIC का प्रॉफिट शेयरिंग प्लान, जो कि आईपीओ आने के बाद चेंज होने जा रहा। पहले क्या करता था LIC, जो भी इसका प्रॉफिट होता था 95% प्रॉफिट कहाँ जाता था, पॉलिसी होल्डर के बीच में। लेकिन अब क्या होगा, वहाँ से जो भी पार्टिसिपेटिंग प्रॉफिट होगा 10%, वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा आपका शेयर होल्डर के बीच में। मतलब LIC IPO आपको बोनस और डिविडेंड भी अच्छा खासा दे सकता है। वैल्यूएशंस कम करके यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस तो इंक्रीज हो ही गए, यानी आपको ये आपका ग्रोथ स्टॉक्स भी बन जाएगा, उसके साथ साथ आपको डिविडेंड स्टॉक्स भी बन जाएगा, यानी अच्छा खासा यहाँ पे आप डिविडेंड की उम्मीद भी कर सकते हैं। अब आपको क्या चाहिए, डिविडेंड मिल रहा है, ग्रोथ मिल रहा है, सारा कुछ मिल रहा है। इस तरह की कंपनी आपको स्टॉक मार्केट बहुत कम देखने को मिलेगा जो कि आपको डिविडेंड के साथ साथ ग्रोथ भी दे रहा हो, और यही चीज़ इस आईपीओ को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और अट्रैक्टिव बनाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं, इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी डब्बा बाजार में इस आईपीओ का कैसा डिमांड है, और जैसे जैसे डेट आगे आ रहा, नज़दीक आ रहा, इसका डिमांड इंक्रीज होगा। और आप देख सकते हैं सैटरडे संडे के बाद मंडे से इसका ग्रे मार्केट में वैल्यूएशंस आपको और इंक्रीज होता हुआ दिख सकता है। आज के डेट के अकॉर्डिंग इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम आपका पैंतालीस रुपये पर शेयर्स, यानी जो भी इसका इशू प्राइस है उससे पैंतालीस रुपये ऊपर आपको ग्रे मार्केट में ट्रेड करा, डब्बा बाजार में ट्रेड करा। लेकिन यहाँ पे आपको बता दो ये कोई ऑथराइज डेटा नहीं है, इस डेटा पे आप भरोसा नहीं कर सकते हो। आप एटलीस्ट एक एवरेज मान के चल सकते हो कि ये आईपीओ आपको 20% के अप्रॉक्स प्रॉफिट दे सकता है एज अ लिस्टिंग गेंस, यानी इस आईपीओ से आप 20% का मिनिमम लिस्टिंग गेंस की उम्मीद कर सकते हो, इतना लिस्टिंग गेंस आपको डेफिनेटली मिलेगा। और अगर आप रिटेल कोटा से है या फिर पॉलिसी होल्डर या फिर एम्प्लॉय है तो आप यहाँ पे 5 से 10% और ऐड कर ले, यानी आपको लगभग 25 से 30% का profit as a listing gains मिल सकता है, आपके लिए सफिशियंट है, तो लेके हट सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें अगले एक साल तक बने रहेंगे तो यहाँ पे आपको और मैक्सिमम प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है। सो, अब यहाँ पे हमारा फाइनल कंक्लूजन क्या, ओपिनियन क्या, चलिए उसके ऊपर बात करते हैं।
तो फाइनल टेक अवे हम वैल्यूएशंस के बेसिस पे भी लिए कि इसका एम्बेडेड वैल्यू के कंपेरिजन में 1.1 टाइम्स है, जबकि इसका पीयर्स आपका 3.4 टाइम्स करीब आ रहा है। तो वैल्यूएशंस बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, फाइनेंशियल्स ठीक है, वेल डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, जितना इसका मार्केट पीयर्स का मार्केट शेयर है या फिर मार्केट कैपिटल है उससे कहीं ज़्यादा इस कंपनी के पास डिविडेंड ही आता है। इसका जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू है वो कंबाइंड म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री से ज़्यादा है। तो अब आपको क्या चाहिए, इस लिहाज से इस आईपीओ में सब्सक्राइब कर सकते हैं। Short term listing gains and long term सब कुछ के लिए इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा एक बार और हम फाइनल ओपिनियन लेके आएंगे, जिस दिन आईपीओ मार्केट में ओपन होगा उस दिन हम एक बार और फाइनल ओपिनियन लेके आएंगे, फिर हम और डिटेल से बात करेंगे कि LIC IPO में आपको अब क्या करना है। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।